नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 26 मई 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल शाहपुर कटकरी ट्राइब के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? पीआईबी में एक स्टोरी पब्लिश हुई है महाराष्ट्र की। ये एक पीवीटीजी ट्राइब है, शाहपुर कटकरी ट्राइब, और वन धन योजना की इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन से इस ट्राइब को काफ़ी ज़्यादा लाभ हुआ है। ये कंटेस्ट है। हम बात करें इस कटकरी ट्राइब के बारे में, देखो ज़्यादातर कटकरी ट्राइब के जो लोग हैं वो महाराष्ट्र में रहते हैं, लेकिन कुछ कटकरी ट्राइब के लोग गुजरात, कर्नाटक, राजस्थान में भी रहते हैं। और ये ट्राइब पीवीटीजी में आती है। पीवीटीजी मतलब पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। इस ग्रुप में 75 ट्राइब्स आती हैं। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था इस बार के प्रीलिम में पीवीटीजी से संबंधित चार स्टेटमेंट्स थी और एक भी फैक्ट आपको पता होता कि टोटल 75 ट्राइब्स आती हैं इस ग्रुप में, तो भी उस क्वेश्चन को सोल्व किया जा सकता था, क्योंकि बाकी सारे जो ऑप्शंस थे वो कट जाते थे। खैर बात करें इस कटकरी ट्राइब के बारे में, ये बाइलिंगुअल हैं, दो भाषाओं का इस्तेमाल इनके द्वारा किया जाता है। अगर कोई मराठी या फिर कोंकणी लैंग्वेज बोल रहा है तो इस ट्राइब के लोगों के द्वारा इस मराठी और कोंकणी लैंग्वेज में बात कर ली जाती है, और कोई कटकरी लैंग्वेज जानता है तो उसके साथ इस ट्राइब के लोग अपनी कटकरी लैंग्वेज में बात करते हैं। वैसे देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़, इनकी जो फूड हैबिट्स हैं इसकी वजह से ये थोड़ा बाकी लोगों से कट के रहते हैं। मतलब आपके दिमाग में आया होगा ऐसी क्या फूड हैबिट्स हैं। ये देखो रोडेंट्स को खाते हैं। रोडेंट्स मतलब चूहे जैसे, little Indian field mouse, black rat, greater और इंडियन बांडीकूट, ये जैसे चूहे और चूहे जैसी जो दूसरी स्पीसीज हैं उनको इनके द्वारा खाने में कंज्यूम किया जाता है। इस टाइप के लोगों को लगता है हमारा जो जीवन है वो लंबा होगा, बॉडी में मजबूती आएगी अगर चूहों को खाने में कंज्यूम किया जाता है। तो इस वजह से बाकी लोग जो हैं थोड़ा दूर रहते हैं इनसे। लास्ट में हम बात कर लेते हैं पीवीटीजीज के बारे में। क्या फुल फॉर्म है पीवीटीजीज की? Particularly vulnerable tribal groups. अच्छा, आप मुझे एक बात बताइए, आपको क्या लगता है हमारे देश में टोटल ट्राइबल ग्रुप्स कितने होंगे? 705 हैं हमारे देश में टोटल ट्राइबल ग्रुप्स हैं। और आज़ादी के बाद से ही सरकार ने काफ़ी सारी स्कीम्स चलाई हैं ट्राइबल ग्रुप्स की वेलफेयर के लिए।
लेकिन देखो, कुछ सालों बाद 1970s के आसपास सरकार को ये रियलाइज हुआ कि ये जो 705 ट्राइबल ग्रुप्स हैं ना, इनमें से कुछ ट्राइबल ग्रुप्स ऐसे हैं जिनको हमारे द्वारा चलाई गई स्कीम्स का लाभ नहीं हो पा रहा है। इन ट्राइबल ग्रुप्स पर स्पेशल ध्यान देने की आवश्यकता है। तो इसी लक्ष्य के साथ सरकार ने एक पीवीटीजी ग्रुप इस्टाब्लिश किया। मान लीजिए ये टोटल ट्राइबल ग्रुप्स हैं हमारे देश में, तो इसी का एक सबसेट है पीवीटीजी, जिस पर स्पेशल ध्यान देने की आवश्यकता थी, ये सरकार को रियलाइज हुआ। शुरुआत में कुछ 52 के आसपास ट्राइबल ग्रुप्स डाले गए थे इस लिस्ट में, बाद में संख्या को इंक्रीज कर दिया गया और अब टोटल जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं इस पीवीटीजी में वो हैं 75। जो ट्राइब्स पीवीटीजी में आते हैं उनके फीचर्स की बात करें, पॉपुलेशन उनकी ज़्यादा नहीं बढ़ पा रही है, एक प्रकार से स्टैगनेंट हो गई है, लिटरेसी लेवल काफ़ी कम है, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस काफ़ी ज़्यादा है और प्री एग्रीकल्चर लेवल की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है जैसे हंटिंग वगैरह। ये फीचर्स हैं। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल स्पोर्ट्स को इंडस्ट्री स्टेटस मिलने से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? मिजोरम की कैबिनेट ने यह फैसला लिया है कि स्पोर्ट्स को इंडस्ट्री का स्टेटस दे दिया जाए। मकसद क्या है? मकसद ये है मिजोरम में स्पोर्ट्स से संबंधित ज़्यादा से ज़्यादा जॉब्स को जनरेट करना, क्योंकि देखो एक बार अगर स्पोर्ट्स को इंडस्ट्री स्टेटस मिलता है तो सरकार और ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकेगी स्पोर्ट्स में, प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट के लिए आगे आएगा, इससे नई नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पैदा होंगी स्पोर्ट्स के क्षेत्र में। अल्टीमेटली सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा वो स्पोर्ट्स पर्सन्स को ही होगा, क्योंकि स्पोर्ट्स पर्सन्स की ज़रूरतें पूरी होने लगेंगी ना सिर्फ स्टेट के द्वारा बल्कि प्राइवेट सेक्टर के द्वारा भी। देखो वैसे मिजोरम में स्पोर्ट्स काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है। मिजोरम के बहुत सारे फुटबॉलर्स हैं जो देश के प्रीमियर फुटबॉल क्लब्स के लिए खेलते हैं और पिछले कुछ सालों में मिजोरम के प्लेयर्स ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है हॉकी में भी और वेट लिफ्टिंग में भी। चलते हैं आगे। Next article Grand Ethiopian Renaissance Dam on Nile के बारे में है। देखो नाइल नदी अफ्रीका की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नदी है। तीन नदियों से मिलकर बनती है नाइल नदी। यहां पर देखो सबसे पहले वाइट नाइल, दूसरे नंबर पे ब्लू नाइल और तीसरे नंबर पे अल्बारा। इन तीन नदियों से मिलकर बनती है नाइल रिवर। और ये नाइल रिवर जो है काफ़ी सारे देशों से होकर गुजरती है और काफ़ी सारे देशों में नाइल नदी का ड्रेनेज एरिया है। देशों के नाम इस प्रकार से हैं।
Egypt, Burundi, Tanzania, Rwanda, Democratic Republic of Congo, Kenya, Uganda, Sudan, Ethiopia, South Sudan. तो ये हमने बात की बेसिक्स की। अब बात करते हैं ये डैम क्या है। देखो इथोपिया में, इथोपिया ब्लू नाइल रिवर के ऊपर एक डैम बना रहा है। ये देखो, ये है ब्लू नाइल रिवर, तीन नदियों से मिलकर बनती है Nile river, White Nile, Blue Nile और अल्बाराम। और एक जो ब्लू नाइल रिवर है उसके ऊपर इथोपिया डैम बना रहा है, ग्रैंड इथोपियन रेनेसा डैम। एक बार ये डैम अगर कंप्लीट हो गया, 2011 से इस डैम की कंस्ट्रक्शन चल रही है, डैम अगर बन जाता है तो अफ्रीका का largest hydro electric power plant होगा। कैपेसिटी होगी 6.45 गीगावाट और पूरे वर्ल्ड का ये सातवां सबसे बड़ा डैम होगा। हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम की हम बात कर रहे हैं। रिजर्वर्स में पानी भरने में 5 से 15 साल तक का वक्त लग सकता है। डिपेंड करता है हाइड्रोलॉजी कंडीशंस कैसी हैं और कैसा एग्रीमेंट साइन होता है इथोपिया, सूडान और इजिप्ट के बीच। इन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है रिजर्वर्स में पानी भरने में कितने साल का वक्त लगेगा। लेकिन देखो इस डैम की कंस्ट्रक्शन को लेके इजिप्ट और सूडान जो हैं वो विरोध कर रहे हैं। क्वेश्चन उठता है क्यों? इजिप्ट का खास करके कहना है कि भैया नाइल नदी सबसे लास्ट में हमारे देश में आती है और आपने ब्लू नाइल के ऊपर डैम बना लिया, मतलब आप पानी को स्टोर करके रखोगे तो नाइल नदी जब हमारे देश में पहुंचेगी तो पानी बचेगा ही नहीं, बहुत कम पानी बचेगा, आप प्लीज ये मत बनाइए। इथोपिया का कहना है कि भैया हम तो डैम बनाएंगे। तो इसी चीज़ को लेके रस्साकसी चलती रहती है इन तीन देशों के बीच। सूडान का विरोध थोड़ा रिलेटिवली कम है, विरोध तो है इजिप्ट के मुकाबले में कम है, क्योंकि सीधी सीधी बात है ना, नाइल रिवर सबसे लास्ट में तो इजिप्ट में पहुंचती है और इजिप्ट की लाइफलाइन है नाइल रिवर। अगर पानी नहीं पहुंचता है इनफ तो इजिप्ट की इकोनॉमी को बहुत नुकसान पहुंचेगा, गरीबी ज़्यादा आएगी, इसलिए इजिप्ट का विरोध जो है काफ़ी ज़्यादा है। ये इमोशनल इशू है इजिप्ट के अंदर। तो अभी बात चल रही है नेगोशिएशंस की। नेगोशिएशंस तो देखो काफ़ी साल से चल रही है कि कंडीशंस तय की जाएं कि डैम में कितना पानी स्टोर करके रखा जा सकता है, कितना नहीं रखा जा सकता है। अभी तो कोई सहमति नहीं बनी है, लेकिन इजिप्ट ने अनाउंस किया है कि हम तैयार हैं इथोपिया के साथ और सूडान के साथ नेगोशिएशंस कंडक्ट करें इस डैम के संदर्भ में। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल हीट वेव से संबंधित है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने एक रेड वार्निंग इशू की है दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और राजस्थान के लिए। अगले दो दिनों में हीट वेव देखने को मिल सकती है इन राज्यों में।
देखो कंडीशंस आपको बता देता हूँ। टेक्निकल लैंग्वेज में बात करें क्या क्राइटेरिया है हीट वेव के लिए। सबसे बेसिक कंडीशन तो देखो ये है, प्लेन एरियाज में टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होना चाहिए और हिली एरियाज में 30 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होना चाहिए। उसके बाद इन तीन कंडीशंस में एक का फुलफिल होना जरूरी है। सबसे पहली condition based on departure from normal. मान लीजिए 15 मई को जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो 40 डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन अगर 15 मई को टेम्परेचर 44.5 डिग्री सेल्सियस से लेके 46.4 डिग्री सेल्सियस के बीच है, मतलब नॉर्मल से साढ़े चार डिग्री सेल्सियस से लेके 6.4 डिग्री सेल्सियस तक ज़्यादा है, तो मतलब हीट वेव है। और अगर देखो टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से 6.4 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है तो सीवियर हीट वेव है। समझ गए? मान लीजिए नॉर्मल टेम्परेचर 15 मई को 40 डिग्री सेल्सियस है, लेकिन 15 मई को टेम्परेचर देखने को मिल रहा है 46.4 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा, तो मतलब सीवियर हीट वेव है। और एक्चुअल मैक्सिमम टेम्परेचर के हिसाब से देखें तो अगर मैक्सिमम टेम्परेचर 45 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है तो मतलब हीट वेव। अगर टेम्परेचर 47 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है तो मतलब सीवियर हीट वेव। और जबकि आज दिल्ली में मैक्सिमम टेम्परेचर कितना था? 46 डिग्री सेल्सियस। और देखो कोस्टल स्टेशंस के लिए थोड़ा सा क्राइटेरिया अलग है। वहां पर नॉर्मल से मैक्सिमम टेम्परेचर अगर 4.5 डिग्री सेल्सियस या फिर इससे ज़्यादा है तो मतलब हीट वेव है। और अगर वहां पर कोस्टल इलाकों में मैक्सिमम टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस या फिर इससे ज़्यादा है तो मतलब हीट वेव है। हीट वेव से बॉडी को काफ़ी तरह के नुकसान पहुंच सकते हैं, जैसे बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, हीट क्रैम्प्स आ जाते हैं, मतलब मसल्स में ऐंठन आ जाती है, हीट एग्जॉस्टन और सबसे लास्ट में हीट स्ट्रोक। हीट वेव कब आती है? मार्च से लेकर जून के बीच। रेयर केसेस में जुलाई तक भी हीट वेव देखने को मिलती है। ये हमारे देश में आती है खास करके नॉर्थ वेस्टर्न और साउथ सेंट्रल इलाकों में। लास्ट में वेस्टर्न घाट में कुछ नई प्लांट की स्पीसीज के मिलने से संबंधित आर्टिकल हैं। एक काम करते हैं, ये आर्टिकल हम कल डिस्कस कर लेते हैं। अभी लास्ट में हम देख लेते हैं कि आज क्या-क्या डिस्कस किया, उसके बेस पे आप बताइए कौन सी स्टेटमेंट्स सही है क्या गलत है। इन चार स्टेटमेंट्स को आप ध्यान से पढ़ लीजिए। उसके बाद सबसे पहली statement, G E R D E J gravity dam on the Blue Nile river in Ethiopia that has been under construction since 2011।
याद कीजिए ये डैम कहाँ पर है, इजिप्ट में है या फिर इथोपिया में है? बताइए। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ये जो डैम है, ग्रेविटी डैम है, इथोपिया में ब्लू नाइल रिवर के ऊपर बन रहा है 2011 से। दूसरी स्टेटमेंट, नाइल रिवर ये स्टार्ट होती है लेक विक्टोरिया से और एम्पटी होती है रेड सी में। तीन रिवर से मिलकर बनती है Nile river, blue Nile, white Nile और रिवर एल्बारा। और वाइट नाइल ओरिजिनेट होती है लेक विक्टोरिया से। तो इतना तो सही है कि लेक विक्टोरिया से स्टार्ट होती है नाइल रिवर, लेकिन क्या खाली ये होती है रेड सी में? गलत। नाइल रिवर गिरती है मेडिटेरेनियन सी में, तो ये स्टेटमेंट गलत है। तीसरी स्टेटमेंट, कटकरी ट्राइब ये शेड्यूल्ड ट्राइब है जो कि सिर्फ मिलती है केरला में। गलत। ये प्री प्रीडोमिनेटली वैसे महाराष्ट्र की ट्राइब है कटकरी ट्राइब, लेकिन ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगी कि ये ट्राइब मिलती है सिर्फ महाराष्ट्र में, क्योंकि कुछ जो कटकरी ट्राइब के लोग हैं महाराष्ट्र के अलावा गुजरात और गोवा जैसे राज्यों में भी मिलते हैं। सबसे लास्ट में, हाल ही में किस राज्य ने इंडस्ट्री स्टेटस दिया स्पोर्ट्स को? त्रिपुरा नहीं, आंसर है मिजोरम। मिजोरम की कैबिनेट ने अप्रूवल दिया कि स्पोर्ट्स को इंडस्ट्री का स्टेटस दे दिया जाए। तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। एक जो हमारा ये आर्टिकल बाकी है इसे हम कल डिस्कस करेंगे। Thank you, thank you very much for discussion.